हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मैथ का important session time speed and distance का पार्ट थर्ड। ओके, समय, चाल और दूरी। तो गाइस आप सभी सपोर्ट कीजिए और वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो गाइस पार्ट वन और पार्ट टू मैंने कवर करा चुकी हूँ। तो समय, चाल और दूरी का पार्ट थर्ड में इस वीडियो में कवर कराऊंगी। ओके, तो चलिए मैं सेशन को करते हैं स्टार्ट। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दो मित्र 48 किलोमीटर दूरी से दो भिन्न शहरों से एक ही समय पर चलना आरंभ करके एक दूसरे की ओर 5 किलोमीटर घंटा तथा 7 किलोमीटर घंटा की गति से चलते हैं, तो वे कितने समय बाद एक दूसरे से मिल जाएंगे। ओके, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो हल करते हैं। तो इसमें दो मित्र, ओके, तो ये दो मित्र 48 किलोमीटर दूरी से दो भिन्न शहरों से एक ही समय पर चलना आरंभ करके एक दूसरे की ओर के, तो इसमें कितना दिया है 48 किलोमीटर के, तो इसमें इसका जाने का कितना है 5 किलोमीटर घंटा के और आने का इसमें 7 किलोमीटर की गति से चलते हैं। ओके, 7 किलोमीटर घंटा के, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे देखिए इसमें क्या करेंगे, तो वे कितने समय बाद एक दूसरे से मिल जाएंगे। ओके, तो इसमें को क्या कर लेंगे ऐड। ओके, तो कितना जाएगा इसमें 12 किलोमीटर घंटा के, तो आगे इसमें इसमें 48 बटे में इसका टाइम निकालेंगे। ओके, तो कितना हो जाएगा 48 बटे में 12, 48 कट जाएगा 12 से, कितने बार में 4 बार में। ओके, तो इसमें 4 घंटे। ओके, तो यही इसका राइट आंसर होगा। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें समय बाद एक दूसरे से मिल जाएंगे, तो 4 घंटे बाद। ओके, तो इतना क्लियर हुआ। तो इसमें क्या करना है, दो मित्र के तो कितना? 48 किलोमीटर की दूरी के तो इसमें दो भिन्न शहरों से एक ही समय पर चलना आरंभ करके एक दूसरे की और पाँच किलोमीटर से चलते हैं और सात किलोमीटर की गति से चलते हैं ओके। तो इसमें क्या कर लेंगे ऐड, तो कितना जाएगा बारह किलोमीटर घंटा ओके। तो इसमें समय निकालेंगे इसका अड़तालीस बटे बारह, तो अड़तालीस कट जाएगा बारह से कितनी बार में, चार बार में ओके। तो इसका समय बाद एक दूसरे से मिल जाएंगे, तो चार घंटे बाद मिल जाएंगे ओके। तो इतना क्लियर हुआ सभी को, तो यही इसका राइट आंसर होगा। तो इतना सभी को समझ में आया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक जीप एक कार की पीछा कर रही है जो जीप से पाँच किलोमीटर आगे है, उनकी चाल क्रमशः नब्बे किलोमीटर घंटा तथा पचहत्तर किलोमीटर घंटा है। जीप कार को कितने मिनट के पश्चात पकड़ लेगी? ओके, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो इसमें क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इसमें एक जीप और एक कार का पीछा कर रही है ओके, तो इसमें जीप का पीछा एक कार कर रही है ओके, तो जो जीप से पाँच किलोमीटर आगे है ओके, तो जो जीप कार से कितना, सॉरी, जो जीप से पाँच किलोमीटर आगे है के पाँच किलोमीटर, तो आगे इसमें इसकी चाल के क्रमशः नब्बे किलोमीटर तथा पचहत्तर किलोमीटर है के नब्बे किलोमीटर घंटा और पचहत्तर किलोमीटर घंटा के, तो इसकी ये क्या है चाल। तो इसमें को क्या करेंगे, तो आ जाएगा इसमें पंद्रह के किलोमीटर घंटा के। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे देखिए इसमें क्या करना है, जीप कार और को कितने मिनट के पश्चात पकड़ लेगी के, तो इसमें क्या करेंगे पाँच बटा इसका टाइम के पंद्रह। और इसमें मिनट में पूछा है तो इसमें गुणा किससे करेंगे? साठ से। ओके, तो इतना क्लियर हुआ सभी को। वैल्यू कैंसिल हो जाएगी तो इसमें पाँच बट्टा पंद्रह इंटू साठ, तो पंद्रह कट जाएगा पाँच से तीन बार में और साठ कट जाएगा तीन से बीस बार में। ओके, तो इसमें आंसर क्या बन जाएगा? बीस। ओके, तो यही इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें कितने मिनट के पश्चात पकड़ लेगी? ओके, तो बीस। ओके, मिनट। तो इतना सभी को समझ में आया। तो आगे फिर से देखिए इसमें क्या करना है। एक जीप एक कार का पीछा कर रही है। ओके, जीप और इसका पीछा कार। ओके, तो आगे इसमें जो जीप से पाँच किलोमीटर आगे है, ओके, तो इसमें पाँच किलोमीटर आगे है, तो उनकी चाल क्रमशः नब्बे किलोमीटर और पचहत्तर किलोमीटर घंटा है। ओके, तो इसमें क्या करेंगे, तो इसमें कितना आ जाएगा? पंद्रह किलोमीटर घंटा। ओके, तो जीप कार को कितने मिनट के पश्चात पकड़ लेगी, तो इसमें टाइम क्या होगा इसका? पाँच बटा पंद्रह इंटू, तो इसमें मिनट पूछा है तो साठ से गुणा करेंगे तो इसमें पंद्रह कट जाएगा पाँच से तीन बार में और साठ कट जाएगा तीन से बीस बार में। ओके, तो इसमें आंसर बन जाएगा बीस मिनट। ओके, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इतना सभी को क्लियर हुआ तो नोट कर लीजिए। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक रेलगाड़ी चौवालीस किलोमीटर घंटा की चाल से किसी व्यक्ति को दो मिनट में पार कर जाती है तो रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात करो। ओके, तो इसको मीटर में इसका आंसर लाना है। ओके, तो इसमें 144 किलोमीटर पर आवर की चाल से पूछा है। ओके, तो इसमें क्या करेंगे, इसकी चाल बराबर 144 किलोमीटर पर आवर, तो इसमें क्या करेंगे, 144 इंटू तो किलोमीटर में पूछा है और इसको मीटर सेकेंड में आंसर लाना है, तो इसमें क्या करेंगे, पाँच बटा अठारह से गुणा करेंगे। ओके, तो एक सौ चवालीस कट जाएगा अठारह से आठ बार में। ओके, तो इसमें क्या कितना जाएगा, आठ इंटू चालीस मीटर सेकेंड के। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें क्या करना है, दूरी बराबर चाल इंटू समय के। इसमें क्या करना है, चालीस इंटू एक सौ बीस के, तो इसमें गुणा करेंगे तो इसमें कितना आ जाएगा, अड़तालीस सौ के। तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को समझ में आया। तो फिर से देखिए क्या करना है, इसमें दिया है चाल कितना, चार एक सौ चौवालीस किलोमीटर पर आवर के। तो इसमें किलोमीटर पर आवर पूछा है और आंसर किसमें लाना है, मीटर सेकंड में के। तो एक सौ चौवालीस इंटू तो इसमें पाँच बट्टा अठारह से गुणा करेंगे तो एक सौ चौवालीस कट जाएगा अठारह से, कितने बार में, आठ बार में। तो आठ इंटू पाँच करेंगे कितना जाएगा, चालीस मीटर सेकंड में जाएगा के। तो इसमें दूरी बराबर चाल इंटू समय के, तो इसमें चालीस इंटू एक सौ बीस करेंगे तो कितना जाएगा इसमें, अड़तालीस सौ के। तो इतना सभी को समझ में आया। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक चौबीस सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी नब्बे किलोमीटर पर आवर का चाल से 600 मीटर लंबी पुल को पार करने में कितना समय लेंगे के। तो इसको आंसर किसमें लाना है, सेकेंड में के। तो आगे इसको हल करते हैं। तो इसमें कि रेलगाड़ी के कितना, चौबीस सौ मीटर के और इसका चाल से 600 मीटर लंबे पुल को पार करने में के, तो ये पुल को पार करने में कि 600 मीटर के। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें दूरी बराबर क्या करेंगे, चौबीस सौ प्लस के छः सौ, तो इसमें ऐड करेंगे तो कितना जाएगा, चौबीस सौ प्लस छः सौ, तो कितना जाएगा, तीन हजार मीटर के। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें क्या करना है, इसकी चाल बराबर तो इसमें चाल क्या दिया है? नब्बे किलोमीटर पर आवर के तो नब्बे किलोमीटर पर आवर बराबर तो इसमें नब्बे इंटू तो इसमें किलोमीटर पर आवर में पूछा है और आंसर सेकंड में लाना है के तो इसमें पाँच बटा अठारह से गुणा करेंगे के तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो नब्बे कट जाएगा अठारह से पाँच बार में के तो इसमें पाँच इंटू पाँच करेंगे तो कितना जाएगा? पच्चीस किलोमीटर पर आवर के तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें इसका टाइम, समय बराबर क्या होगा? तीन हजार बटे में क्या रखेंगे? पच्चीस। तो इसमें भाग देंगे तीन हजार और पच्चीस, तो कितने बार चला जाएगा? एक सौ बीस सेकेंड के। तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को समझ में आया। तो फिर से देखिए क्या करना है इसमें। एक चौबीस सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी कितना है? एक रेलगाड़ी चौबीस सौ मीटर के, तो इसकी चाल से 600 मीटर लंबे पुल को पार करने में के, तो 600 मीटर लंबे पुल को पार करती है के। तो आगे इसमें दूरी बराबर 2400 प्लस 600 तो कितना जाएगा? 3000 मीटर। तो आगे इसमें चाल 90 किलोमीटर पर आवर दिया है के, तो इसमें आंसर सेकंड में लाना है। तो इसमें क्या करेंगे? नब्बे इंटू पाँच बटा अठारह से गुणा करेंगे तो नब्बे कट जाएगा अठारह से पाँच बार में, तो पाँच इंटू पाँच करेंगे तो पच्चीस किलोमीटर घंटा के। तो इसमें समय क्या होगा? तीन हजार बटे में पच्चीस भाग देंगे तो कितनी बार चला जाएगा? एक सौ बीस सेकेंड के। तो इसमें सेकेंड में आंसर लाना है तो इसमें 120 सेकेंड इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को समझ में आया तो नोट कर लीजिए। जितने भी स्टूडेंट एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ओके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, तीन कारों द्वारा तय की गई दूरियों का अनुपात दो अनुपात तीन, तीन अनुपात चार है तथा इनके द्वारा लिए गए समयों का अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात सात है, तो इनके चालों का अनुपात है ओके। तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन को हल करते हैं तो इसमें फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, ओके। तो इसमें तीन कारों द्वारा तय की गई दूरियों का अनुपात दो, तीन और चार है, ओके। तो दूरी दो, तीन और चार, ओके। और समय क्या है, इनके द्वारा लिए गए समयों का अनुपात चार, पाँच और सात, चार, पाँच और सात, ओके। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें क्या लाना है, इसके चालों का अनुपात, ओके। तो चाल बराबर तो दो बटा चार इंटू एक सौ चालीस से गुणा करेंगे, ओके। दो बटा पाँच इंटू एक सौ चालीस, चार बटा पाँच सात, सॉरी सात इंटू एक सौ चालीस, ओके। तो इतना सभी को समझ में आया। तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, तो एक सौ चालीस कट जाएगा चार से कितने बार में, चार तिया बारह। तो आगे इस पे पाँच से एक सौ चालीस कट जाएगा कितने बार में, अट्ठाईस, और एक सौ चालीस कट जाएगा सात से बीस बार में, ओके। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें क्या करेंगे, गुणा करेंगे, ओके। पैंतीस इंटू दो तो कितना जाएगा, सत्तर अनुपात अट्ठाईस इंटू दो करेंगे तो कितना जाएगा, चौरासी अनुपात बीस इंटू चार करेंगे तो कितना, अस्सी, ओके। तो आगे इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, तो इसमें सत्तर कट जाएगा दो से कितनी बार में, दो तिया छः और कितना बचा एक, तो दो पंजे दस के पैंतीस, चौरासी कट जाएगा दो से कितने बार में, दो चौ आठ और दो दूनी चार, बयालीस, अस्सी कट जाएगा दो से कितने बार में, दो चौ आठ, तो इसमें चालीस बार में कट जाएगा, ओके। तो इसमें आंसर क्या बन जाएगा, बत्तीस अनुपात बयालीस अनुपात चालीस, ओके। तो इनकी चालों का अनुपात पैंतीस, बयालीस और चालीस, ओके। तो यही इसका राइट आंसर होगा, ओके। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो फिर से देखिए इसमें फर्स्ट, सेकंड, और थर्ड। तो कितना दिया है? दो, तीन और चार। ओके, तो इसकी दूरी, तो इसका समय कितना दिया है? चार, पाँच और सात। ओके, तो इसकी चार लाना है। ओके, तो दो बटा चार इंटू एक सौ चालीस से गुणा करेंगे, दो बटा पाँच इंटू एक सौ चालीस, चार बटा सात इंटू एक सौ चालीस। ओके, तो वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, एक सौ चालीस कट जाएगा चार से पैंतीस बार में, पाँच से एक सौ चालीस कट जाएगा अट्ठाईस बार में, एक सौ चालीस कट जाएगा सात से बीस बार में। गुणा कर लेंगे, पैंतीस इंटू दो सत्तर, अट्ठाईस इंटू दो चौरासी, बीस इंटू चार अस्सी। वैल्यू कैंसिल होगी, सत्तर कट जाएगा दो से पैंतीस बार में, चौरासी कैंसिल होगा दो से बयालीस बार में और अस्सी कैंसिल होगा दो से चालीस बार में। ओके, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, यदि सौरभ तीन किलोमीटर घंटा की गति से चलता है तो वह अपने विद्यालय छः मिनट देरी से पहुंचता है, परंतु यदि वह चार किलोमीटर घंटा की गति से चलता है तो वह निर्धारित समय से चार मिनट पहले पहुंच जाता है, तो उसके घर से उसके विद्यालय की दूरी क्या है? तो ये question SSC C H S L दो हज़ार अठारह में पूछा गया सवाल है। ओके, तो इसमें क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा और कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। ओके, तो क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इसमें दूरी बराबर यदि सौरभ तीन किलोमीटर घंटा के की गति से चलता है इंटू, तो इसमें परंतु यदि वह चार किलोमीटर घंटा की गति से चलता है के और बटे में इसमें छः मिनट देरी से पहुंचता है। ओके, तो इसमें बटे में क्या रखेंगे, एक बराबर, तो इसमें क्या करेंगे, तो वह निर्धारित समय से चार मिनट पहले पहुंच जाता है। के तो इसमें दस बटे में एक मिनट का कितना होता है, इसमें साठ। के तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो आगे इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो इसमें छः कट जाएगा तीन से दो बार में और चार कट जाएगा दो से दो बार में। ओके, तो इसमें आंसर बन जाएगा दो किलोमीटर घंटा। ओके, तो यही इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया। तो फिर से देखिए इसकी दूरी, तो तीन इंटू चार बराबर दस बट्टा साठ करेंगे। एक मिनट में कितना सेकंड होता है? साठ। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो इसमें छः कट जाएगा तीन से दो बार में और चार कट जाएगा दो से दो बार में, तो आंसर बन जाएगा दो किलोमीटर घंटा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दो साइकिल सवार बराबर दूरी क्रमशः पंद्रह किलोमीटर घंटा तथा सोलह किलोमीटर घंटा की चाल से तय करते हैं। ये यह दूरी तय करने में एक सवार को दूसरे सवार से सोलह मिनट अधिक लगते हैं, तो यह दूरी कितनी है? ओके, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो हल करते हैं। तो इसमें दूरी बराबर, तो इसमें दो साइकिल सवार बराबर दूरी क्रमशः कितना दिया है? पंद्रह किलोमीटर घंटा तथा सोलह किलोमीटर घंटा की चाल से तय करते हैं। ओके, तो पंद्रह इंटू सोलह बटे में एक मिनट के बराबर, तो इसमें यह दूरी तय करने में एक सवार को दूसरे सवार से सोलह मिनट अधिक लगते हैं। ओके, तो इसमें सोलह बटे में साठ से मिनट के, तो इसमें क्या करेंगे, वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, साठ कट जाएगा पंद्रह से चार बार में और सोलह कट जाएगा चार से चार बार में। ओके, तो इसमें सोलह इंटू चार करेंगे तो कितना आ जाएगा इसमें चौंसठ किलोमीटर घंटा के, तो यही इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो फिर से देखिए क्या करना है इसमें दूरी, तो इसमें कितना दिया है पंद्रह किलोमीटर घंटा और सोलह किलोमीटर घंटा की चाल से तय करते हैं। ओके, तो एक मिनट बटे में, तो इसमें बराबर, तो इसमें दिया है सोलह मिनट अधिक लगते हैं, तो इसमें सोलह बटे में क्या रखेंगे साठ मिनट के, तो इसमें सेकंड साठ होगा। तो आगे इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, तो साठ कैंसिल हो जाएगा पंद्रह से चार बार में और सोलह कट जाएगा चार से चार बार में, सोलह इंटू चार करेंगे तो कितना जाएगा चौंसठ किलोमीटर घंटा के, तो यही इसका राइट आंसर होगा। के, तो इतना सभी को समझ में आया।
तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक 1200 मीटर लंबी रेल किसी पोल को एक मिनट 20 सेकेंड में पार करे तो ट्रेन की चाल ज्ञात करो। तो इसमें आंसर किलोमीटर पर आवर में लाना है, ओके। तो इसको हल करते हैं, ओके। तो इसमें एक 1200 मीटर लंबी रेल के, तो ये 1200 मीटर एक लंबी रेल के, तो इसमें 1200 मीटर के, तो आगे इसमें क्या करना है, टाइम बराबर तो एक मिनट के और 20 सेकेंड के, तो आगे इसमें क्या करेंगे, एक मिनट का होता है 60 सेकेंड और इसमें क्या करेंगे प्लस 20, तो बराबर कितना हो जाएगा इसमें 80 सेकेंड के। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो आगे इसमें क्या लाना है, इसका चाल बराबर दूरी बटा समय के करेंगे बराबर, तो इसमें दूरी कितना दिया है बारह सौ बटे में समय कितना रखेंगे इसमें अस्सी के, तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो हो जाएगा इसमें पंद्रह मीटर सेकेंड के। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो आगे इसमें क्या करेंगे, इसमें पूछा है तो ट्रेन की चाल ज्ञात करो के किलोमीटर पर आवर में लाना है के, तो पंद्रह इंटू अठारह बटा पाँच से गुणा करेंगे के, तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, पंद्रह कट जाएगा पाँच से कितनी बार में, तीन बार में के, तो इसमें अठारह इंटू तीन करेंगे कितना जाएगा चौवन किलोमीटर पर आवर के। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो फिर से देखिए क्या करना है, तो इसमें एक 1200 मीटर लंबी रेल के, तो इसमें पोल को एक मिनट 20 सेकेंड में पार करें तो टाइम इसका क्या होगा, एक मिनट 20 सेकेंड। तो इसमें एक मिनट में कितना होता है 60 सेकेंड प्लस 20 सेकेंड ऐड करेंगे तो 80 सेकेंड के। तो इसमें क्या लगेगा, चाल बराबर दूरी बटा समय। तो इसमें दूरी कितना दी है 1200 मीटर के और समय अस्सी सेकेंड के तो वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। तो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल और 120 कट जाएगा आठ से कितने बार में? पंद्रह मीटर सेकेंड ओके तो इसमें ट्रेन की चाल ज्ञात करो तो इसमें पंद्रह इंटू तो इसमें किलोमीटर पर आवर में पूछा है तो इसमें क्या करेंगे? अठारह बटा पाँच से गुणा करेंगे तो इसमें पंद्रह कट जाएगा पाँच से तीन बार में, अठारह इंटू तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा? चौवन किलोमीटर पर आवर ओके तो इतना क्लियर हुआ सभी को तो नोट कर लीजिए। तो उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गए होंगे। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.